आज मैं आपको उन बच्चों की कुछ कहानिया सुनाने जाए हूँ, जो कभी बहुत बूरी परिस्तितियों में रहा करते थे, लेकिन आप सुरक्षत हैं, ये भारत के किस्से हैं, लेकिन पूरी दुनिया में ऐसा हो रहा है, कृपिय, भियान से सुनिये, शायद आप भी इसे कुछ सीख सकें, ये अजे है, जो जाडखंड से है, ये यहाँ बच्चों के केंदर में रहता है, ये उन बच्चों के लिए एक सुरक्षत जगा है, जिने बाल, मजदूरी और द जजडी खदान में काम करने के लिए भेजा गया था, मैं अपने गाओं के एक व्यक्ति के साथ गया था, जिसने मुझे बताया कि ये मेरे परिवार के लिए पैसा कमाने का एक बहुत अच्छा तरीका होगा, मुझे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास भेजा गया, ह तूखा था, वो अंदेरे में तेज औजार और एक भारी ट्रोली के साथ काम किया करता था, कभी-कभी उसके हाथ कट जाते थे और वो मुश्किल से ही सो पाता था, अजे फसा हुआ महसूस कर रहा था, अपने परिवार की बहुत कमी महसूस हो रही थी, और वो समझ नहीं पा रहा था कि उनके पास वो कैसे वापस जाए, फिर एक दिन सब कुछ बदल गया, द्राम द्राम, इक्तम से हंगाम मच गया था, बहुत सी अंजाने लोग कभी नहीं देखा था, वो कमरों की और भागे, जहां पे हम सब लोग सो रहे थे, मैं उन्हें देखकर बहुत ड़ग और मुझे लगा कि हम लोग की गिरिफतार ही होने वाली है, मैं भी गिरिफतार हो जाँगा, खदान मालिक चिला रहे थे, उन्हें चले जाने के लिए कह रहे थे, लेकिन ये नए लोग दियालू थे, उन्होंने आजे को समझाया कि वो सुरक्षित है, कि उसने कुछ भी ग चाया जा रहा है, अगर उसने चाहा तो वो उसे अपने परिवार के पास वापस चाने में भी मदद कर सकते थे, अजे उन लोगों के साथ बच्चों के सुरक्ष केंदर गया, ये जगा अजीब लग रही थी, लेकिन आजे ने जल्द ही नए दोस्त बना लिये, वो भी सुरेश पटाखे बनाया करता था, नेतरम रेशम बनाने के लिए खौलते हुए पानी में अपने हाथों को डुबाया करता था, रूपा तेज धूप में इंटे बनाती थी, जबकि प्रिया नोकरानी का काम करती थी, ये ऐसे काम है जो बच्चों को बिलकुल नहीं करने च था, मुझे लगता था कि वो मुझे वापस काम पर भीज देंगे। और उस पल से मेरा जीवन सुधरने लगा, मेरी समझ में आने लगा कि मेरा भवश्यू भी खुशाल बन सकता है और मैं इसका हगदार भी हूँ। उसके लिए खुद को दोश मात दीजिये। आपने कुछ भी गलत नहीं किया। आप एक सुरक्षित जगा पर हैं जहां पर लोग आपको एक भैतर भविश्य के लिए प्रोचसाहिन देते रहेंगे। आपके। आपके। आपके।